हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें नमस्कार दोस्तों तो दोस्तों हाजर हूं मैं आज एक कमाल की वीडियो में जिसमें मैं आपको हाल ही में रिलीज हुई फिल्म आई वी एन आर के बॉक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में बताऊंगी तो मैं आपको बता दू यह एक तेलगू फिल्म है जो रोमेंटिक एक्शन ड्रामा फिल्म है जिसे एस दर्शन द्वारा डायरेक्ट किया गया है तो आज हम इसके दो दिन के बॉक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में बात करेंगे क्योंकि इस फिल्म को 27 अगस्त को रिलीज किया गया था और आज फिल्म को दो दिन हो चुके हैं रिलीज हुए तो चलिए जानते हैं कि फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर अब तक कितनी की कमाई कर ली है और फिल्म हिट रही या फ्लॉप चलिए शुरू करते हैं वीडियो को एंट तक दे वेल इस एक्शन ड्रामा फिल्म में आपको शुशान प्रियादर्शी पुली कॉंडा मिनाक्षी चोधरी और विनिला किशोर लीड रोल में नजर आ रहे हैं जो अपनी एक्टिंग से आपको इंप्रेस करते हुए दिखाए देंगे और फिल्म को प बात करते हैं फिल्म के बजट के बारे में तो फिल्म का बजट है एस्टीमेट आठ करोड रुपे जी अधोस्तों और फिल्मने ऐफनिंग डे यानि फस्ट डे एक करोड पांच लाग की कमाईव की जीः दोस्तों वहीं हम सेकंड डे की बात करें तो सेकंड डे wesल्म थोड और सेंटे बॉक्स ओफिस से — तो फिल्म ने बहुत कम कमाई की है यानि एकोडिंट।처 सूर्डा बॉक्स-ऌफिस आईवी औरर खमाई इतनी नहीं हुई है यानि ये बॉक्स ओफिस पर इतना धमाल नहीं मचा पाई है जितनी श्री देवी बॉक्स ऑफिस तो आपका इस मूवी को लेकर क्या कहने और आपको इस मूवी का कॉंसेप्ट कैसा लगा और की स्टोरी लाइन कैसी लगी प्लीज कमेंट शेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं और आने वाले बॉक्स ऑफिस से अपडेट हैन लेचाने जी की सब्सक्राव मेंट जानिए रॉक्षान मेंट करते हैं